हेलो एब्रिवन दिस जमित सिंग और मैं आप लोग के बीच में फिर से फैंस आया हूँ क्लास 10 की फिजिक्स लेकर और जैसा कि मैंने आप लोगों से बताया था इससे पहले मैंने आपको दरपड वाला लेशन लगभग लगभग कम्प्रीट कर दिया है अब मैं आज एक नया टॉपिक चालू करूँगा प्रकास का अपवर्तन क्या प्रकास का अपवर्तन ठीक है रिफ्रेक्शन आफ लाइट चली हम समझते हैं कि प्रकास का अपवर्तन होता क्या है उससे पहले हम कुछ बेस बेसिक यह जानते हैं कि प्रकास का अपॉर्टन कब और कहा हो सकता है ठीक है ? चले देखते हैं जैसे हम यह सपोर्ष करते हैं एक हम यह boundary माल लेते हैं boundary मतलब यह है कि इसके उपर मतलब यह जो boundary है boundary यहां से लेके यहां तक है इसके उपर एक अलग type का माध्ध्यम है इसके नीचे एक अलग type का माध्ध्यम है ठीक है कहने के मतलब यह है अगर आप इसको वायू मानिए अगर यह वायू मानिए क्या मानिए अगर यह वायू है तो इसको मान लेगी यह मीडियम क्या है काच है क्या है काच है अब यहां देखे उस तरीके से नहीं जिसे हमने आपको परावर्तन में बताया था कि यह परावर्तक तल होता है परावर्तक तल कहने एक मतलब अगर यहां कलाई कर दिया जाएगा यह क्या हो जाएगा यह माध्यम परावर्तक हो जा कि अगर आप इसको कोई मात्धम मानते हो इसके उपर माध्धम क्या है क्या है इसको मालेजिया आप काच कहां से है. ये इसके उपर पूरा वाला हिस्सा ये क्या है वायू है ये नीचे क्या है काच है ये ही boundary है सीमा जी से हम कहते हैं जैसे एक दिवाल होती है तो दिवाल के इस तरफ किसी का घर होता है दिवाल के उस तरफ किसी का घर होता है क्लियर है दीवाल क्या होती है boundary की तरह काम करती वैसे यह भी क्या है एक boundary है इस boundary को हम आपतन बिंद भी समझ सकते हैं कहीं पर भी लेकिन देखे फ्रेंड्स जैसे मां लिजिए कि अगर यहां से प्रकास किया होती है सीधी रेखा में चलाती है ऐसे आएगी दूसरे मादधे में चली जाएगी लेकिन ध्यान दीजिएगा कि आपको हमने यहाभी बताया था कि प्रकास किरड क्या होती है सीधी रेखाय में चलती है लेकिन प्रकास की अपॉर्टन की घर्टा को दिखाने के लिए फ्रेंड्स क्या करना होगा यह जो प्रकास किरड इस मादधे में पहले हम फिगर को ड्रा कर लेते हैं तब समझने का प्रयास करते हैं यह देखिए यह क्या है आपका अभिलंब है आपको मैंने पहले बताया था यह क्या है अन मतलब अभिलंब यह वाली प्रकास किरड फ्रेंड क्या है आपतित किरड है और इनके बीच बना को यह बाद में बताऊंगा देखें यह वाला माध्यम क्या है वायू है क्या है वायू है नीचे वाला क्या है फ्रेंड्स काँच है क्या है का अब यह प्रकास केर ऐसे आएगी तो तो ऐसे आनेक बात क्या होगी थोड़ा से अपने मार्क से बिचलित हो जाएगी बिचलित होने का मतलब यह है कि सीधी नहीं जाएगी सीधी जाती तो ऐसे आगे निकल जाती लेकिन यह क्या होगी अपने मार्क से थोड़ा सा क्या होगी भटक गई अब देखे यही घटना ज प्रिभासा आप नोड भी कर सकते हो कि जब कोई प्रकास की किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो अपने मार्ग से बिचलित होने की घंपना को क्या कहते हैं बिचलित मतलब भटकने की जो भी आसे हैं अब आपके दिमार के होगा फ्रेंड ये प्रकास्केड यहां से ऐसे सीधी न जाके ये मुड क्यों गई तो इसको हम समझते हैं देखे पहले इसके पहले हमें जाल लेते हैं देखे ये वाला माध्यम जो है ये बिरल है बिरल का मतलब हुआ कि ये वाला माध्यम क्या है आपक आणाव้क हमग thread होता है तो हुआ होता है काथ क्रेंस धोस होता है कहने का मतलब यह है कि काथ के आण्गे वह फ्र्ला में उन्थे क्या होंगmy kाफि पास-पास होंगे कहने के मतलब यह इसतरी के सांझे कि φिगरुक मैं मिता देना आँन देखिए इस तरे के समझे कि अगर यह आपका यह वाला नीचे वाला कांच का मद्ध्यम है तो इसके अणु कुछ यूं होंगे इस तरीके से क्या होगे फ्रेंड्स इस तरीके से सकांच के अणु हो सकते काफी पास-पास आपको आपको आप देख रहे हैं लेकिन अगर वायू के बारे में हम बात करें तो एक अणु कहीं यहाँ एक अणु मतलब गैपिंग क्या होगी अणु की जादा होगी तो जब प्रकास केड़ यहां से गुजरेगा तो भीड कम है बतला वाई में भीड कम है तो टक्राव कम होगा लेकिन यह जैसे ही इस काच वालिमाद्ध में पहुंचेगा ति यह काच के अरूस से लगाता टक्राता रहेगा जिससे काड़े अपने पत से क्या हो जाएगा आप से पूछा जाएगा यह डीटेल आप से एक्जाम फ्रेंड नहीं पूछा जाता क्यों हुआ कैसे हुआ डिफनेशन ही पूछा जाता है लेकिन आपको एक एक चीज़ एक कांसेट को समझना है तो मैंने कहा कि बिरल और सगहन का होना क्या है जरूरी है मत्तब प्रकास क कि अपवर्तन की घटना को दिखाने के लिए दो माध्यमों का होना बहुत जरूरी है और हाँ प्रकास के अपवर्तन को दिखाने के लिए यह नहीं कि यह वाई है तो नीचे वाला भी क्या हो वाई हो ऐसा होगा तो क्या होगा फ्रेंड यह प्रकास के अपने माग से भठक कहने का हो. covenant मतलब एक माद्ध्यंट विरल हो, एक माद्ध्यंट क्या हो, सगन हूँ, आप कुछ लोग के दिमाग में होगा, क्या सर उपरवाला ही माद्ध्यंट विरल सकता है, नीचे वलगो nectar नहीं विरल, आपके इच्छा करें, आपके इच्छा करें तो उपर वाले को क्या बना दो सगन बना दो नीचे वाले को क्या बना दो बिर्ल बना दो चले कुछ चीजों के बारे हम जानते हैं जैसे अब घटना यह हो गया क्या आपका अब देखे इसको समझे यह वाली किरड़ हाँ तित किरड हो गई अब यह अभीलमक थ्वड़ा बढ़ा ले रहे हम नीचे तक यह अपने मार्क से क्या होगए बिचलित हो गए इनके बीच कोड बना इसको हमने बताया था आई इस कोड को हम क्या कहते हैं फ्रेंड आई और इनके बीच जो कोड बना थोड़ा फीगर को हम और बड़ा अच्छे साफ से बना लेते हैं जिससे आपको एक इसी सब्सक्राइब यह आपतित किरड यह अपवर्तित किरड यह हुआ आई ध्यान देना यहां आई जो है यह आपतन कोड है अभिलम और आपतित किरड के बीच बना कोड क्या कहलाता है आपतन कोड पहले ही पढ़ चुके हैं लेकिन यह तो अपवर्तित किरड है ना फ्रेंड यह परावर्तित क और अप्वर्थित किरड़न नीचे की तरह व्लंभ है ये तो आप सम specially यहाग एक Box विलंग गाल कि at the boosen to भी तो नाने बंदा स्वाठों हो जो है। अब ध्यान दीजी। इसको हमने कहा विरल इसको हमने कहा क्या सगन एक चीज़ और जानिए अब इस तरीके से भी हम परिभासा बता सकते हैं कि अगर कोई प्रकास की रड़ बिरल माध्ध्यम से सगन माध्ध्यम में जाती है तो अभिलम्ब की तरफ क्या होती है जुग जाती है जुकी एक नहीं अ और अगर यहीं प्रकास कर इस सगन माध्यम से बिरल माध्यम में जाती ती क्या होती यह अपने पत से मतलब अभिलम्ब से क्या होती दूर हट जाती तो आप ऐसे बता सकते हो कि जब कोई प्रकास कर बिरल माध्यम से सगन माध्यम में जाती है तो अभिलम्ब की तरफ जुक कुने की घटना को क्या कहते हैं प्रकास का अपवरतन कहते हैं या प्रकास की रड़ सगन माध्यम से बिरल माध्यम में जाती है तो अपने मार्ग से दूर या ऐसे कह सकते हैं अभिलम से दूर हटने की प्रक्रिया को हम प्रकास का अपवरतन कहते हैं लेकिन फ्रेंड वही एक माद्ध्यम से दूसरे माद्ध्यम में जाती है तो अपने मार्ग से बिचलित होने की घर्टना को हम क्या कहते हैं प्रकाश का अपवर्तन कहते हैं चलिए एक चीज़ जरूरी है फ्रेंड प्रकाश के अपवर्तन की घर्टना को दिखाने के लिए कुछ सर्त या प्याद रख पहली सर्थ क्या होना चाहिए कि दो माध्ध्यम होने चाहिए और दोनों माध्ध्यमों का प्रकिर्थ क्या होना चाहिए अलग होना चाहिए मतलब एक बिरल हो तो एक सगन हो अगर इसको बिरल मान रहे हो तो इसको सगन मानू अब चलिए हम कुछ अलग अलग बिरल और सगन म आप उसका एंसर बताओण हो दैसे महाँ लेता हूँ एक को यह ले रहा हूं और ले रहा हूं जल ले रहा हूं जल की इस तरीक 때र में बना दिया कि एक होगा की दिमार्सक्मणों होगा पर तो आप कहले के तुल्ला में क्या होगा फ्रेंट बिरल होगा तो कहने के मतलब यह है कि अगर प्रकास केड़ जल से काँच में जाएगी तो अभिलम की तरफ क्या हो जाएगी जुग जाएगी अगर प्रकास केड़ काँच से जल में आएगी तो क्या होगा अभिलम से दूर हट जाएगी चल की तरह कांब करना अब कांच के स्थाम पर aley रहा हूं तो आधो जल अब वाइक कि टुल्ला किया तो और उपर में क्या ले रहा हूं जल ली रहा हम सुद्ध जल जो पानी पीते प्रकिर्ट बदल रही है ऐसे देखिए आप अन्वह की आधार पर जब तक आप फील नहीं करोगे जब तक आप कलपना सकती इतनी इच्छी होगी उतने ही अच्छे से आप सिजिक्स या किसी भी सब्सक्राइब को आप समझ सकते हो चले जल के अलावा हम और लेते हैं जल ले है कि दो माढधिमों की तुलना करने पर मतलब ये कहना है कर सकते हैं तो आपने देखा कर सकते हैं तो अभिलन से क्या होती है और लहड़ जाती है एक sec and the power कर सकते हैं अबाए आपको अनवी की चाल के लिए अब्धाइं निरवात ते प्रकास की चाल जो होती है वह होती है तीन गुड़े 10काथ tag 8 मीटर्षोग एक किन नोड गळिए जप कोई प्रकास की किरण बिरल माध्यम से सघन माध्यम leps यह तो प्रकास की चाल घट जाती है नोट कर सकते हैं कि जब प्रकास के बिरल से सगन में जाएगी तो प्रकास की चाल क्या होगी पहले की तुल्ला में घट जाएगी कहने के मतलब यह है कि जैसे मा लीजिए कि प्रकास पहले निरवात में चल रही थी कहां चल रही थी वह प्रकाश वाटर में इंटर करेगी इसकी चाल क्या होगी किंदल करेगो है तो घ्ल ठृक्ट पता चल जाएगा क्लियर है इतना आपको समझना गया चलिए बहुत बढ़िया अब आप कमेंट बॉक्स में इसका अंसर दीजिए चलिए हमने शायद बताया भी था इसके बारे में काफ़ी डेटेल में और हमने बताया भी था का आपको कमें प्रकास का परतन जब पढ़ाओंगा तो आपको का कास के दू नियम क्या है पहला नियम क्या है पहला नियम सेम बेटा वही है जो उसमें था आपतित किरण अपवर्तित किरण अब वहां परावर्तित किरण तथा आपतन बिंदु पर अभिलंब तीनों एक अही तल में होते हैं जैसे उसमें था वहां परावर्तित किरण कही तल में होते हैं, दूसरे नियम को समझने से पहले थोड़ी सी चीज हम फिगर को समझ लेते हैं, ये देखिए अगर ये क्या है आपका आई, आपतन कोड है, और ये प्रकास केड़ गई तो ये आप और तन कोड है, तो इसमें क्या होता है कि किन्ही दो माध्यमों के लिए दूसर नियम को अब ध्यान समझना, किन्ही दो माध्यमों के लिए आपतन कोड की जा, जा मतलब साइन, हिंदी में जा कहते हैं, आधा जा, या, या पर आक मातरा, कैसे बताओगे नियम को लिख भी सकते हो, किन्ही दो माध्यमों के लिए फ्रेंड्स, किन्ही दो माध्यमों के लिए आपतन कोड की जा, तथा अपरतन कोड की जा का अनुपात एक नियतांग होता है, तो आप तिन कॉर्ड के जा मतलब sign I, irrelevant मतलब बटय मिलेंगे sign R कह रहा इसका anन्पात किसके बरावर होता है एक नियतांक होता नियतांक मतलब constant c ले सकते हो यह हिंदी में भी लिख सकते हो अब देखिए जरा ध्यान से, इस sign I, बटे sign I, बटे sign R को friend, sign R बराबर हम लिखते हैं, one, n, two, ध्यान देना, यन के नीचे थोड़ा one लिखना, उसके बाद यन लिखना, यहां क्या लिखना, two, यह C, मतलब यह जो C है, इसी के स्थान पे हम इसको भी लिख सकते हैं, दोनों स आई आपका, चाहिए आप इसको याद रखे, चाहिए आप इसको याद रखे, इस one, n, two, यह one, n, two, one, n, two कैसे लिखा जाएगा, one लिखो, फिर उपर थोड़ा यन लिखो, फिर नीचे क्या लिखो, तू लिखो, अब इसको पढ़ते क्या हैं, पढ़ने का तरीका, मैं इ जिसे हम पढ़ते क्या हैं जिसे हम बीरल माध्यम के सापेच सगन माध्यम का अपुरतनांग कहते हैं ठीक है चलिए यह अपुरतनांग फ्रेंड्स एक नाम है इसकी डिफनेशन मैं अगले वीडियो में दूँगा खुब अच्छे से क्या होता इसका मतलब इतना जान लेजिए, इसको हम पहले, यहाँ one का मतलब पहला माद्ध हम, और two का मतलब क्या दूसरा, अगर देखो, देखो, पढ़ने का तरीका समझो, यहाँ हमने लिखा क्या, one लिखा, n लिखा, क्या लिखा, two, अगर प्रकास केड़ वायू से कांच में जा रही है, तो व अगर यहाँ लिखा हो, अगर यहाँ लिखा हो, अगर यहाँ लिखा हो, आपका जी, ऐसे लिखा हो, अगर यहाँ लिखा हो, जी, एन, ए, इसको क्या पढ़ोगे आप, कांच के सापेच, वाय का परतनांग, अगर यहाँ लिखा हो, डबलू, एन, ए, यह मतलब, कांच के सापेच, किसका परतनांग, वाय का परतनांग, तो पढ़ने क तरीका आप जान गए, ठीक है, और धान सायना यी बटे, सायनार बराबन नियतांक अथवा करके लिख सकते हो सायना यी बटे, सायनार बराबर, वन and टू, इस दूसरी नियम को, friend हम स्नेल के नियम से भी जानते हैं, ये बहुत famous है, कभी कभी एक नंबर में डारेक्ट दे देगा आपको स्नेल का नियम बताईए तो यही जो प्रकास के अपॉर्टन का दूसरा नियम है फ्रेंड इसी स्टेट्मेंट को आप एक्जाम में डारेक्ट लिख देना आपको और कुछ लिखने के जरूत नहीं है पुछा गया स्नेल का नियम किसे कहते हैं तो सीधे लिखिए कि नहीं दो माध्यमों के लिए आप तन कोड की जया तथाप और तन कोड की जया कान पात क्या होता है एक नियतांक होता है आपको इतना समझ में आया होगा चले ठीक है अब मैं इस वीडियो को इंड करता हूँ कि काफी लंबा वीडियो हो गया है आप इसको अच्छे से देखिएगा अगरे लेक्चर में मैं फिर से मिलूंगा कुछ नए टॉपिक के साथ थांक्यू बाय बाय चाओ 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 कि ये से देखिए लेक्ट